लास्ट वीडियो में हम लोग pigment वर्णक के बारे में देखे थे। वो देखते हैं वर्णक दो प्रकार के होते हैं। एक को प्राइमरी फोटोसिंथेटिक pigment कहा जाता है, जिसे प्राथमिक प्रकाश संश्लेषी वर्णक कहते हैं। दूसरा सेकेंडरी फोटोसिंथेटिक pigment कहते हैं, जिसको कहा जाता है द्वितीयक प्रकाश संश्लेषी वर्णक कहते हैं। अब प्राथमिक प्रकाश संश्लेषी वर्णक कहते किसको हैं? तो वैसा वर्णक जो सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में प्रत्यक्ष रूप से बदलता है उसे प्राथमिक प्रकाश संश्लेषी वर्णक कहते हैं। जबकि वैसा वर्णक जो प्रकाश संश्लेषण में मदद करता है, यानी कि सौर ऊर्जा को ग्रहण करके प्राथमिक प्रकाश संश्लेषी वर्णक तक पहुंचाता हो, उसे द्वितीयक प्रकाश संश्लेषी वर्णक कहा जाता है। अब सवाल उठता है कि द्वितीयक प्रकाश संश्लेषी वर्णक सूर्य के प्रकाश को प्राथमिक प्रकाश संश्लेषी वर्णक तक किस माध्यम से पहुंचाता है? तो इसका आंसर मेरा हो जाएगा इलेक्ट्रॉन स्पिन रेजोनेंस के माध्यम से पहुंचाता है। chlorophyll ए वह एक प्राथमिक प्रकाश संश्लेषी वर्णक होता है, यानी कि chlorophyll ए सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में प्रत्यक्ष रूप से बदलता है, जबकि chlorophyll बी, सी, डी तथा ई एवं carotenoid तथा phycobillin जो है यह एक सहायक प्रकाश संश्लेषी वर्णक है। सहायक कहने का मतलब द्वितीयक प्रकाश संश्लेषी वर्णक है। कभी-कभी सवाल दे देता है कि chlorophyll का रंग कैसा है, तो chlorophyll का रंग ब्लूइश ग्रीन कलर का होता है, यानी कि नीला हरा रंग का होता है, जबकि chlorophyll बी का रंग ऑलिव ग्रीन होता है। तो यह भी एक बार ध्यान रख लेंगे कि chlorophyll ए का रंग ब्लूइश ग्रीन है, जबकि chlorophyll बी का रंग ऑलिव ग्रीन होता है। अब chlorophyll ए किस में घुलनशील होगा, जल में घुलनशील होगा या किस में होगा? तो chlorophyll ए जो है यह कार्बनिक विलयन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में घुलनशील होता है, जबकि chlorophyll बी मिथेनॉल में घुलनशील होता है। अब chlorophyll जैसा कि हम जानते हैं यह हरा रंग का प्रतीत होता है। हरा रंग का इसलिए प्रतीत होता है क्योंकि यह हरा रंग परावर्तित करता है। कोई भी वस्तु का रंग उसके द्वारा परावर्तित किए गए प्रकाश के रंग के समान होता है। चूँकि chlorophyll हरा रंग परावर्तित करता है, अतः इसका रंग हरा प्रतीत होता है। अब अगला वर्णक हम लोग आ जाते हैं जो क्या है आपका carotenoid है। carotenoid कैसा रंग प्रदान करता है? तो carotenoid पीला, भूरा, नारंगी एवं लाल रंग प्रदान करता है। और हम लोग जानते हैं जो भी वर्णक है, जो भी pigment है, वह थैलाक्वाइड में मौजूद होता है। तो carotenoid भी आपका कहाँ मौजूद होगा? थैलाक्वाइड में मौजूद होगा। और यह द्वितीयक वर्णक, सेकेंडरी pigment या एक्सेसरी pigment की तरह क्या करता है, कार्य करता है। और यह chlorophyll को फोटो ऑक्सीडेशन से क्या करता है, बचाता है। अब फोटो ऑक्सीडेशन है क्या? फोटो मीन्स प्रकाश। कभी-कभी प्रकाश का तीव्रता इतना अधिक हो जाता है जिसके कारण chlorophyll टूटने लगता है, chlorophyll का डिनेचर्ड होने लगता है। उससे इसको carotenoid क्या करता है, chlorophyll का रक्षा करता है। carotenoid पुष्प के पेटल्स में भी पाए जाते हैं या कैरोटीनॉइड्स वैसे जगह पर भी पाए जाते हैं जहां पर क्रोमोप्लास्ट मौजूद होते हैं। अब है carotenoid के प्रकार। carotenoid के मुख्यतः दो प्रकार होते हैं, एक को कैरोटीन कहा जाता है और दूसरे को xanthophyll कहा जाता है। अब देखते हैं कैरोटीन, कैरोटीन है क्या। तो पहले तो हम बता चुके हैं कि कैरोटीन एक carotenoid का क्या है, प्रकार है, और यह एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है। अब असंतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या है, तो हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ चुके हैं कि वैसा कार्बन जिसमें डबल और ट्रिपल बॉन्ड होता है उसे हम लोग असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। और कैरोटीन का सूत्र क्या है, तो C four H fifty six क्या है, कैरोटीन का सूत्र है। अब देखते हैं कैरोटीन कैसा रंग प्रदान करता है। तो कैरोटीन सामान्यतः लाल रंग प्रदान करता है। यहाँ हम लोग देख भी रहे हैं कि कैरोटीन कैसा रंग प्रदान करता है, लाल रंग प्रदान करता है। और कौन से रंग को अवशोषित करता है, तो नीला और हरा रंग को क्या करता है, अवशोषित करता है। बीटा कैरोटीन का एक प्रकार है, जिस बीटा कैरोटीन कैरोटीन का एक प्रकार है जो जंतु में विटामिन ए में बदल दिया जाता है। और हम लोग जानते हैं विटामिन ए हम लोग को कहाँ पे आपका ये आँख की रोशनी बढ़ाने में क्या करता है, मदद करता है। और हम लोग जानते हैं कि गाजर जो है, कैरेट जो है, उसमें बीटा कैरोटीन ही पाया जाता है। इसलिए हम लोग जनरली सामान्यतः कहते हैं गाजर खाने से आँख की रोशनी बढ़ती है। इसलिए बढ़ती है कि गाजर खा गाजर में बीटा कैरोटीन पाया जाता है जो बाद में विटामिन ए में बदल जाता है, और इसलिए गाजर खाने से आँख की रोशनी बढ़ती है। दूसरा carotenoid का प्रकार है जो है xanthophyll. xanthophyll को कैरोटिनॉल के नाम से भी जाना जाता है और xanthophyll का एक प्रकार है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, ल्यूटीन कहते हैं। और ल्यूटीन के कारण पत्ती क्या होता है, पीला पड़ जाता है। तो पत्ती के पीलापन का कारण क्या होता है, ल्यूटीन होता है, जो कि एक xanthophyll है। अगला हम लोग आ जाते हैं pigment, वह है phycobillin. phycobillin पाया कहाँ जाता है, तो यह साइनोबैक्टीरिया में पाया जाता है और लाल शैवाल में पाया जाता है। इससे एक प्रोटीन जुड़ा रहता है जिसे बिली प्रोटीन के नाम से जानते हैं। यानी कि phycobillin से संबंधित प्रोटीन क्या कहलाता है, बिली प्रोटीन कहलाता है। अगर इस पर अत्यधिक हीट दिया जाए, उष्मा दिया जाए, तो उष्मा के प्रभाव से यह क्या हो सकता है, नष्ट हो सकता है। phycobillin दो प्रकार का होता है, एक फाइकोसाइनिन, दूसरा फाइकोइरिथ्रिन। यहाँ पर देखिए साइनिन मतलब होता है नीला और इरिथ्रिन शब्द मतलब क्या होता है, लाल। इसी से हम समझ सकते हैं कि फाइकोसाइनिन नीला रंग प्रदान करेगा और फाइकोइरिथ्रिन आपका लाल रंग प्रदान करेगा। और यहाँ हम लोग देख भी रहे हैं कि लाल शैवाल में क्या पाया जा रहा है, फाइकोइरिथ्रिन पाया जाता है। इरिथ्रो मीन्स क्या होता है, लाल होता है। जहाँ भी हम लोग बायो में इरिथ्रो शब्द देखते हैं वह सामान्यतः लाल का सूचक होता है। जैसे लाल रक्त कोशिका, रेड ब्लड सेल को हम लोग इरिथ्रोसाइट भी कहते हैं। इरिथ्रो मीन्स लाल और साइट मीन्स कोशिका कहते हैं। अब आ जाते हैं हम लोग अगला प्रकाश संश्लेषण की क्रियाविधि। प्रकाश संश्लेषण होता कैसे है, तो हम लोग जानते भी हैं कि प्रकाश संश्लेषण दो चरणों में होता है। एक को लाइट रिएक्शन कहा जाता है, दूसरे को डार्क रिएक्शन कहा जाता है। हम पहले बता भी चुके हैं कि लाइट रिएक्शन आपका थैलाक्वाइड में होता है और डार्क रिएक्शन आपका स्ट्रोमा में होता है, या ऐसे भी कह सकते हैं लाइट रिएक्शन ग्राना में होता है और डार्क रिएक्शन स्ट्रोमा में होता है। लाइट रिएक्शन सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होता है, परंतु ऐसा हम नहीं सोचेंगे कि डार्क रिएक्शन प्रकाश की अनुपस्थिति में होगा। या ऐसे कह सकते हैं कि लाइट रिएक्शन में प्रकाश, सूर्य के प्रकाश का उपयोग किया जाता है, इसलिए इसको लाइट रिएक्शन कहते हैं। डार्क रिएक्शन में सूर्य के प्रकाश का उपयोग नहीं किया जाता है, इसलिए इसको डार्क रिएक्शन हम लोग कहते हैं। अब देखते हैं लाइट रिएक्शन है क्या। तभी जस्ट बता दिए कि लाइट रिएक्शन क्लोरोप्लास्ट के थैलाक्वाइड में संपन्न होता है। लाइट रिएक्शन में सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे जल टूटकर आपको ऑक्सीजन का क्या करता है, निर्माण करता है। और हम पहले भी प्रकाश संश्लेषण में बता चुके हैं कि ऑक्सीजन जल से आता है। तो लाइट रिएक्शन का मुख्य है कि यहाँ पे जल का अणु विखंडित होकर ऑक्सीजन का निर्माण करता है, और किसके उपस्थिति में, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में। अब हम लोग आ जाते हैं कि लाइट रिएक्शन को फोटोलिसिस भी कहा जाता है। फोटोलिसिस शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है। फोटो मीन्स प्रकाश, लिसिस मीन्स टूटना। चूंकि प्रकाश की उपस्थिति में जल का अणु टूटकर ऑक्सीजन प्रदान करता है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, फोटोलिसिस कहा जाता है। प्रकाश संश्लेषण के दूसरे चरण को डार्क रिएक्शन कहा जाता है। डार्क रिएक्शन कहाँ पे होता है, स्ट्रोमा में होता है। अगला आ जाते हैं कि डार्क रिएक्शन में कार्बन डाइऑक्साइड अपचयित होकर, रिड्यूस होकर ग्लूकोज का निर्माण करते हैं। तो रिडक्शन फेज जो है वह कौन सा होता है, डार्क रिएक्शन होता है, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड ग्लूकोज में बदलता है। तो बस दो चीज़ याद रखना, लाइट रिएक्शन में ऑक्सीजन का निर्माण होता है और डार्क रिएक्शन में ग्लूकोज का निर्माण होता है। लाइट रिएक्शन में जल टूटकर ऑक्सीजन देते हैं, डार्क रिएक्शन में कार्बन डाइऑक्साइड अपचयित होकर, रिड्यूस होकर ग्लूकोज का निर्माण करते हैं। अब आगे आ जाते हैं प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारक। ऐसे कौन-कौन से फैक्टर हैं जिस पर प्रकाश संश्लेषण निर्भर करता है। तो कारक जो हैं वो मुख्यतः दो भाग होते हैं, एक बाह्य कारक जिसको एक्सटर्नल फैक्टर कहते हैं, दूसरा आंतरिक कारक जिसको इंटरनल फैक्टर कहते हैं। बाह्य कारक वे सभी कारक जो पौधा के बाहर मौजूद हों और पौधा को प्रभावित करते हों उन्हें बाह्य कारक कहते हैं। वैसे कारक जो पौधा के अंदर मौजूद हो और पौधा को प्रभावित करे उन्हें आंतरिक कारक कहते हैं। जैसे बाह्य कारक में हम लोग देख रहे हैं कि प्रकाश हो गया, प्रकाश की तीव्रता, कार्बन डाइऑक्साइड, तापक्रम, जल, ऑक्सीजन एवं अन्य कारक, ये सभी बाह्य कारक के अंतर्गत आते हैं। जबकि chlorophyll, chlorophyll का मात्रा, प्रोटोप्लाज्म का कारक, कार्बोहाइड्रेट का एकत्रीकरण, यह सब आंतरिक कारक के अंतर्गत आते हैं।
अब हम लोग बाह्य कारक में सबसे पहला कारक आते हैं, वह है प्रकाश, प्रकाश यानी कि लाइट। अब प्रकाश क्या है, लाइट के बारे में जानते हैं। पौधा जितना प्रकाश के रोशनी को ग्रहण करता है उसका मात्र दो प्रतिशत ही प्रकाश संश्लेषण में क्या करता है, उपयोग करता है। कुल प्रकाश अवशोषित, अवशोषित प्रकाश का दो प्रतिशत ही प्रकाश संश्लेषण में उपयोग किया जाता है। प्रकाश संश्लेषण प्रकाश के तीव्रता, इंटेंसिटी ऑफ लाइट पर भी क्या करता है, निर्भर करता है। प्रकाश का तीव्रता अगर कम हो तो प्रकाश संश्लेषण का दर क्या होता है, ज़्यादा होता है। जैसे जैसे प्रकाश संश्लेषण का तीव्र-, प्रकाश का तीव्रता बढ़ते जाता है, प्रकाश संश्लेषण का दर घटता है। यह इसलिए होता है क्योंकि अत्यधिक प्रका-, प्रकाश की तीव्रता पर chlorophyll नष्ट होने लगता है, जिसके कारण प्रकाश संश्लेषण का दर क्या होता है, घटता है। परंतु प्रकाश का तीव्रता विभिन्न पौधा के लिए विभिन्न होता है। कुछ पौधे को कम प्रकाश की तीव्रता चाहिए तो कुछ पौधे को अधिक प्रकाश की तीव्रता चाहिए। वैसे पौधे जो कम तीव्र प्रकाश की तीव्रता में प्रकाश संश्लेषण करते हैं उन्हें सियोफाइट कहा जाता है, जबकि वैसे पौधे जिनको अधिक प्रकाश का तीव्रता चाहिए उन्हें हेलियोफाइट कहा जाता है। हम लोग अपने ऑफिस में, घर में जो छायादार पौधा रखते हैं जो कम रोशनी में या रह सकता है उसे सियोफाइट कहा जाता है। जिस पौधे को हम लोग धूप में लगाते हैं वह क्या कहलाता है, हेलियोफाइट कहलाता है। हेलियोफाइट दो शब्दों से मिलके बना है। हेलियो, हेलियो मीन्स सूर्य होता है, फाइट मीन्स पौधा होता है, यानी कि वैसा पौधा जिसे अधिक सूर्य का प्रकाश चाहिए उसे हेलियोफाइट कहते हैं। जो कम सूर्य के प्रकाश की तीव्रता में प्रकाश संश्लेषण कर सकता है उसे सियोफाइट कहा जाता है। अब आ जाते हैं लाइट क्वालिटी, प्रकाश का गुणवत्ता। सामान्यतः हम लोग सौर विकिरण में तीन प्रकार का विकिरण होता है, दृश्य विकिरण विजिबल रेडिएशन, इंफ्रारेड रेडिएशन अवरक्त विकिरण एवं अल्ट्रावायलेट रेडिएशन पराबैंगनी विकिरण। सामान्यतः हरे पौधे विजिबल रेडिएशन दृश्य विकिरण में प्रकाश संश्लेषण करते हैं। चूँकि chlorophyll नीला एवं लाल प्रकाश को अवशोषित करते हैं, अतः सबसे अधिक प्रकाश संश्लेषण नीला एवं लाल प्रकाश में होता है। तो यह प्रश्न कई बार पूछ चुका है कि प्रकाश संश्लेषण सबसे अधिक किस प्रकाश में होता है, तो नीला एवं लाल प्रकाश में होता है। और सबसे कम प्रकाश संश्लेषण हरा प्रकाश में होता है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि हरा प्रकाश को परावर्तित कर दिया जाता है, इसलिए कोई पत्ती हरा प्रतीत होता है, इसलिए न्यूनतम प्रकाश संश्लेषण हरा, हरा प्रकाश में होता है। तो यह बात ध्यान रख लेना है कि अधिकतम प्रकाश संश्लेषण लाल एवं नीला प्रकाश में होता है एवं न्यूनतम प्रकाश संश्लेषण हरा, हरा प्रकाश में होता है। चूँकि हम लोग जानते हैं जीव विज्ञान एक अपवादों का विज्ञान है, साइंस ऑफ एक्सेप्शन है, तो यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि हरा प्रकाश में न्यूनतम प्रकाश संश्लेषण होता है, लेकिन लाल शैवाल जो रेड अलगी है वो हरा प्रकाश में अधिकतम प्रकाश संश्लेषण को क्या करते हैं, दर्शाते हैं। जबकि भूरा शैवाल ब्राउन अलगी जो है नीला प्रकाश में अधिकतम प्रकाश संश्लेषण को दर्शाते हैं।
अब आ जाते हैं प्रकाश की अवधि, ड्यूरेशन ऑफ लाइट। प्रकाश संश्लेषण करने के लिए प्रकाश की अधिक अवधि होना आवश्यक है। अगर 10 से 12 घंटा किसी भी पौधा को प्रकाश मिलता है तो उसका प्रकाश संश्लेषण बहुत अच्छे से हो सकता है। अब अगला कारक जो है वह है कार्बन डाइऑक्साइड। सामान्यतः कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन सांद्रण बढ़ाएंगे तो प्रकाश संश्लेषण बढ़ता है। एक प्रतिशत तक सांद्रण बढ़ाने पर प्रकाश संश्लेषण का दर बढ़ सकता है, परंतु अत्यधिक प्रकाश कार्बन डाइऑक्साइड का सांद्रण बढ़ाने पर प्रकाश संश्लेषण का दर क्या होता है, घटता है। अत्यधिक कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा प्रकाश पौधा के लिए जहर का काम करता है। आगे आ जाते हैं तापक्रम, टेम्परेचर का क्या प्रभाव पड़ता है। तो 40 डिग्री सेल्सियस तक अगर तापक्रम में वृद्धि करते हैं तो प्रकाश संश्लेषण का दर क्या होता है, बढ़ता है। परंतु अगर 40 डिग्री से ज़्यादा अगर तापक्रम कर दे तो प्रकाश संश्लेषण का दर घटने लगता है, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण में भाग लेने वाला एंजाइम उच्च तापक्रम पर निष्क्रिय इनएक्टिव हो जाता है। अतः 40 डिग्री सेल्सियस तक तापक्रम बढ़ने पर पौधा में प्रकाश संश्लेषण का दर बढ़ता है। फिर यहाँ भी अलग-अलग पौधे के लिए तापक्रम का जो रेंज है वह क्या होता है, अलग-अलग होता है। आगे आ जाते हैं जल। प्रकाश संश्लेषण करने के लिए ज-, करने के लिए जल का उतना अधिक महत्व नहीं, मतलब उतना अधिक प्रभाव नहीं होता है, क्योंकि पौधा जितना जल अवशोषित करता है उसका मात्र एक प्रतिशत उपयोग प्रकाश संश्लेषण में करता है। अतः जल एक महत्वपूर्ण कारक नहीं होता है, क्योंकि अधिकांश जल एक प्रतिशत को प्रकाश संश्लेषण में उपयोग करके निन्यानवे प्रतिशत जल को वाष्पोत्सर्जन ट्रांसपीरेशन के माध्यम से पत्ती के द्वारा यह बाहर निकाल देता है। कुछ खनिज भी प्रकाश संश्लेषण में मदद करते हैं, जिनमें आप यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं मैग्नीशियम है, आयरन है, कॉपर है, क्लोरीन है, मैंगनीज है, फास्फोरस है। ये सब प्रकाश संश्लेषण में क्या करते हैं, मदद करते हैं। कुछ अन्य कारक में आ जाते हैं, कुछ गैस भी प्रकाश संश्लेषण को दर को बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। वायु प्रदूषक गैस, एयर पॉल्यूटेंट जो गैस होते हैं जैसे ozone, sulphur dioxide, hydrogen fluoride, ये सब गैस प्रकाश संश्लेषण के दर को क्या कर देते हैं, घटा देते हैं। कुछ रासायनिक वस्तु जैसे hydrogen cyanide, hydrogen sulphide, chloroform, ether, यह भी प्रकाश संश्लेषण के दर को क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। अब हम लोग आ जाते हैं आंतरिक कारक, इंटरनल फैक्टर। इंटरनल फैक्टर में पहला क्या आता है, chlorophyll आता है। जैसा कि हम जानते हैं chlorophyll एक हरा वर्णक है, ग्रीन pigment है जो प्रकाश संश्लेषण में मदद करता है। chlorophyll जितना अधिक होगा प्रकाश संश्लेषण का दर उतना अधिक होता है। यहाँ पे हम लिखे भी हैं कि इमर्सन जो एक साइंटिस्ट थे, वैज्ञानिक थे, उन्होंने chlorophyll और प्रकाश संश्लेषण के बीच प्रत्यक्ष संबंध स्थापित किए। प्रत्यक्ष संबंध कहने का मतलब chlorophyll का मात्रा अगर बढ़ेगा तो प्रकाश संश्लेषण का भी दर क्या होता है, बढ़ता है। अगर पौधा, अगला आ जाता है एक्युमुलेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट। अगर पौधा में कार्बोहाइड्रेट अत्यधिक एकत्रित हो जाता है तो प्रकाश संश्लेषण का दर क्या होता है, घटता है, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण में कार्बोहाइड्रेट ही पौधा बनाता है, निर्माण करता है। ग्लूकोज का निर्माण जो कार्बोहाइड्रेट है प्रकाश संश्लेषण के द्वारा ही होता है। अगर कार्बोहाइड्रेट का मात्रा पौधा में अधिक होगा तो प्रकाश संश्लेषण का दर क्या हो जाता है, घट जाता है। और यह भी हम लोग जान लेते हैं कि अत्यधिक ग्लूकोज को स्टार्च में बदलकर पौधा बीज या अन्य भागों में स्टोर करके भंडारित करके रख सकता है। अब आगे आ जाते हैं सिग्निफिकेंस ऑफ photosynthesis, प्रकाश संश्लेषण का महत्व क्या है। तो हम लोग जानते हैं हरे पौधे यह प्रोड्यूसर होते हैं, उत्पादक होते हैं। अगर हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण ना करें तो उत्पादन घट जाए, यानी कि प्राइमरी प्रोड्यूसर वो लोग नहीं रह जाएंगे, कोई भी जीव इस धरती पर जीवित नहीं रहेगी, क्योंकि हरे पौधे पर ही प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से ही कोई भी जीव क्या है, निर्भर करते हैं। अगर प्रकाश संश्लेषण ना हो तो हरे पौधे धरती पर मौजूद नहीं होंगे, जिसके कारण अन्य जीव भी क्या होंगे, पेरिश कर जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे इस धरती से। अगला हम लोग जानते हैं कि प-, हरे पौधे कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करके ऑक्सीजन का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि यह ऑक्सीजन उत्पादन में क्या करते हैं, एक सहायक होते हैं। और हम लोग जानते हैं कि कार्बोहाइड्रेट जो भी जीव को मिलता है वह हरे पौधे से ही प्राप्त होते हैं, प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से प्राप्त होते हैं, जो कार्बोहाइड्रेट किसी भी जंतु के लिए एक ऊर्जा का स्रोत है। तो हम लोग देख लिए प्रकाश संश्लेषण का यहाँ महत्व। अब आ जाते हैं हिस्ट्री ऑफ photosynthesis, प्रकाश संश्लेषण का इतिहास। इसमें हम लोग क्या किए हैं, दो कॉलम बनाए हैं, एक तरफ वैज्ञानिक और दूसरा प्रकाश संश्लेषण से जुड़े उनके योगदान। जैसे यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, पहले यहाँ वैज्ञानिक के इधर नाम दे दिए, इधर उनके द्वारा क्या खोजा गया है। इसी तरह हम पूरा एक संपूर्ण चार्ट यहाँ पे बना दिए हैं। एक बार इसको क्या कर लेना है, देख लेना है। यह इतना अधिक महत्वपूर्ण नहीं है, फिर भी जान लेना आवश्यक है।